तो दोस्तों, जैसे हफ़्ते बीत रहे what if का लेवल तो और आगे तक बढ़ रहा है। आज का एपिसोड थ्री तो एपिसोड टू से भी ज़्यादा कमाल का था। आज ऐसा कुछ दिखाया गया जो आदमी इमेजिन में नहीं कर सकता है। और यहाँ पे ऐसे ट्विस्ट एंड में देखने को मिले जो कि काफ़ी हैरान करने वाले थे। आज सब लोग डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि आगे जाके सब सीरीज़ कैसे मेन यूनिवर्स से कनेक्ट हो सकती है। तो दोस्तों कंप्लीट वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग कर दीजिए वीडियो को लाइक और कमेंट करके बताइए कि आप आज के इस एपिसोड को पाँच में से कितना स्टार देंगे। साथ ही साथ जो लोग मेरे चैनल पर नए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी ComicBoK Talks फैमिली का हिस्सा बन जाइए। तो दोस्तों, हम लोग शुरुआत करते हैं बिल्कुल नई अपडेट से। सबसे पहले दोस्तों, यहाँ पर हम लोग देखते हैं निक फ्यूरी और black widow को। यहाँ पे निक फ्यूरी अपना वही ओल्ड क्लासिक डायलॉग बोल रहे हैं देयर वॉज एन आइडिया और उसको पूरा करते हुए black widow बोल रही हाँ मैंने ये डायलॉग कई बार सुना है। यहाँ पे वो लोग पहुँचते हैं टोनी स्टार्क के पास, जहाँ पे उसे रिक्रूट करने वाले थे। यहाँ पे सब बातचीत चल रही है और टोनी स्टार्क थोड़ा बहुत इन्फेक्टेड है अपने आर्क रिएक्टर की वजह से और अचानक black widow आके उसे एक एंटीडोट इंजेक्ट कर देती है बिना उसके परमिशन के। लेकिन दोस्तों, होता क्या है, उस एंटीडोट से ही टोनी स्टार्क की डेथ हो जाती है और पूरा ब्लेम आ जाता है black widow पे। लेकिन black widow हैरान होती है कि लिथियम डाइऑक्साइड से टोनी स्टार्क मर कैसे सकता है। उसके बाद दोस्तों, हम लोग देखते हैं black widow को हिरासत में, फिर अगला सीन दिखाया जाता है थॉर के हैमर का। और यहाँ पे निक फ्यूरी black widow से भी बोलते हैं कि मुझे पता है कि तुमने उसे ख़त्म नहीं किया है, लेकिन तुम्हें पता लगाना पड़ेगा ये जो एंटीडोट है इसे रिप्लेस कौन किया था, यानी कोई तो है जो टोनी स्टार्क को ख़त्म किया है और लोग को पता भी नहीं चला। और यहाँ पे black widow किसी तरह शील्ड की हिरासत से भाग जाती है। फिर हम लोग को अगला सीन दिखाया जाता है रात का, जहाँ पर हम लोग देखते हैं बार्टन को निक फ्यूरी के साथ, और वही सीन होता है जहाँ पे थॉर अपना हैमर लेने आता है, लेकिन अचानक बार्टन थॉर को एरो से शूट कर देता है। लेकिन इसमें बार्टन की कोई गलती नहीं थी और एग्जैक्ट उसी मोमेंट पे थॉर की डेथ हो जाती है। अब दोस्तों, ये बात काफ़ी सरप्राइज करने वाली है कि थॉर एक गॉड होके कैसे मर सकता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूँ, यहाँ पे जब ओडिन ने थॉर से उसका हैमर छीना था तो उसकी सब पावर्स भी चली गई थी, और जब तक वो हैमर के लिए वर्दी नहीं होता उसके पास वो एसगार्डियन पावर्स भी नहीं आती, इसलिए उसकी डेथ हो जाती है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं बार्टन को एक सेल में, और यहाँ पे निक फ्यूरी बार्टन से आगे बात करने जा रहे थे कि ये सब कैसे हुआ, लेकिन हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि बार्टन की भी डेथ हो गई है, जिसका पता निक फ्यूरी फिर नहीं लगा पाते। इसके बाद दोस्तों हम लोग को अगला सीन दिखाया जाता है, जहाँ पे हम लोग को बेटी रॉस दिखाई जाती है, और यहाँ पे नताशा उनके पास पहुँच जाती है और बात करती है बेटी रॉस से, और वो ये जानना चाहती है कि वो जो एंटीडोट है जो कि रिप्लेस हुआ था वो कैसे बना था और टोनी स्टार्क की डेथ कैसे हुई। और यहाँ पे बेटी रॉस बाद में एक्सपेरिमेंट करके ये क्लियर कर देती है कि यहाँ पे कोई केमिकल का यूज़ नहीं हुआ, बल्कि नीडल से कुछ निकला जो टोनी स्टार्क के अंदर जाके उसे ख़त्म कर दिया। ये सुन के black widow काफ़ी हैरान हो जाती है। फिर अचानक हम लोग एक चीज़ और देखते हैं, यहाँ पे आप लोग स्टैनली के रेफरेंस देख सकते हैं, जहाँ पे लिखा है एक रेड कैप पे स्टैनली पिज़्ज़ा पार्लर। यहाँ पे एक तरह से उनको ट्रिब्यूट दिया गया है। इसके बाद दोस्तों हम लोग देखते हैं कि black widow के फ़ोन पे निक फ्यूरी का कॉल आता है और यहाँ पे वो उसे बताता है कि hawkeye ख़त्म हो गया है। ये सुन के black widow काफ़ी ज़्यादा हैरान होती है और निराश भी हो जाती है, लेकिन फिर सब जानना था इसके पीछे कौन है और वो इन डायरेक्ट में पता लगा लेती है कि यहाँ पे बेटी रॉस की लैब के पीछे डॉक्टर ब्रूस बैनर है। और यहाँ पे दोस्तों हम लोग को एक डायलॉग सुनाई देता है, मूव और you will be moved. अब दोस्तों ये वही डायलॉग है जो यहाँ पे आयो ने एक बार black widow से कहा था कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर में। अब दोस्तों हम लोग देखते हैं डॉक्टर ब्रूस बैनर को बाहर आते हुए, उसके बाद अगला सीन दिखाया जाता है। यहाँ से बायफ्रॉस्ट से काफ़ी लोग आ जाते हैं और वो और कोई नहीं बल्कि loki रहता है अपनी पूरी एसगार्डियन आर्मी के साथ। और यहाँ पे वो काफ़ी गुस्से में रहता है क्योंकि उसका भाई मर चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे हम लोग उसके पीछे डिस्ट्रॉयर को भी देख सकते हैं, लेडी शिप को भी देख सकते हैं और उसके पास अपना वेपन भी रहता है जो कि है के सेट ऑफ विंटर्स। अब यहाँ पे वो निक फ्यूरी से कहता है कि तुम लोग की वजह से मेरा भाई चला गया, अब मैं इस अर्थ को ख़त्म कर दूंगा। और वहीं हम लोग दूसरी तरफ देखते हैं, यहाँ पे पता चल जाता है black widow को कि एवेंजर्स इनिशिएटिव में जितने भी लोग थे उन सबको एक एक करके ख़त्म किया जा रहा है। अब यहाँ पे black widow किसी तरह डॉक्टर ब्रूस बैनर को लेकर जाती है, लेकिन अचानक यहाँ पे जनरल रॉस आ जाते हैं अपनी मिलिट्री के साथ। दोस्तों ये सीन एग्जैक्टली वैसे ही लग रहा है जैसे कि इनक्रेडिबल हल्क में हम लोग को दिखाया गया था। अब यहाँ पे गलती से कोई मिलिट्री से ही उसे शूट कर देता है, लेकिन जनरल रॉस बोलते भी कौन किया, लेकिन उनके जो आदमी होते बोलते हम लोग में से किसी ने भी ये सब नहीं किया है। अब यहाँ पे शूट होते ही यहाँ पे डॉक्टर ब्रूस बैनर हल्क में कन्वर्ट हो जाते हैं और सब पर अटैक करने लगते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे loki अपने केसेट ऑफ विंटर से बाकी लोग पर अटैक करता है, अपने भाई का बदला लेने की कोशिश करता है। लेकिन फिर अचानक हम लोग ये देखते हैं कि डॉक्टर ब्रूस बैनर का जो म्यूटेशन है वो और ज़्यादा बढ़ रहा है। उसकी वजह से दोस्तों एकदम से आगे बढ़ते हैं, उनका शरीर फट जाता है, जिससे होता क्या है दोस्तों, उनकी वहीं पे death हो जाती है। और ये बेटी रोस कहती भी कि हल्क तो कभी मर ही नहीं सकता है। क्यों दोस्तों यहाँ पे निक फ्यूरी loki को समझाते हैं कि ऐसे तुम्हारा भाई नहीं आने वाला है, मुझे कम से कम कुछ टाइम दो। और यहाँ पे loki निक फ्यूरी से कहता है चलो अगली सुबह तक का टाइम देता हूँ, तुम मेरे भाई के कातिल का पता लगाओ, नहीं तो मैं इस दुनिया को राख करके जमा दूंगा। दोस्तों हम लोग देखते हैं वर्जीनिया के एक पब्लिक लाइब्रेरी में black widow यहाँ पे शील्ड की फाइल्स का पता लगा रही है और कोल्सन से उसका पासवर्ड मांगती है। यहाँ से हम लोग को पासवर्ड से ये पता चल जाता है कि कोल्सन कैप्टन अमेरिका का कितना बड़ा फ़ैन है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे black widow को ये देख के हैरानी होती है कि जो वुमन जो कि दो साल पहले मर गई थी वो ये सब फाइल को पहले से कैसे देख सकती है अभी कुछ दिन पहले ही। फिर अचानक दोस्तों उस पर भी कोई अननोन चीज़ अटैक कर देती है और यहाँ पे निक फ्यूरी से बोलती है कि it's all about hope. और यहाँ पर हम लोग देखते हैं निक फ्यूरी को एक रेस्टोरेंट में, उसके बाद वो black widow का आखिरी मैसेज पढ़ रहे हैं जो कि था होप से रिलेटेड। अब यहाँ पे निक फ्यूरी अपनी कार में जाके होप के नाम पे वो कैप्टन marvel वाला पेजर निकालते हैं। अचानक उनके दिमाग की बत्ती जल जाती है और वो चले जाते हैं loki से मिलने। उसके बाद दोस्तों वो जाते हैं एक कब्र पे, जहाँ पे अचानक हैंक पिम का सामना उससे होता है। उन सब के बाद आप हम लोग को पता चलता है कि इन सब के पीछे हैंक पिम का ही हाथ था। और यहाँ पे अगर आप लोग हैंक पिम के आर्मर को ध्यान से देखें तो इनका आर्मर येलो जैकेट के आर्मर से काफ़ी मेल खा रहा है और ये एक तरह से काफ़ी ईवल हो चुके हैं। और ये एक एक करके जितने भी एवेंजर्स इनिशिएटिव में सुपर हीरो इन्वॉल्व थे उन सबको ख़त्म कर रहे थे। जो उनकी डॉटर थी उसकी death दो साल पहले हो गई थी निक फ्यूरी की वजह से। अब यहाँ पे निक फ्यूरी अपने आप को कभी ब्लेम नहीं कर रहे थे, लेकिन फिर अचानक हम लोग देखते हैं यहाँ पे जो हैंक पिम है वो निक फ्यूरी पर अटैक कर देता है। लेकिन निक फ्यूरी काफ़ी एजाइल रहते हैं और वो अचानक से इधर से उधर टेलीपोर्ट हो जाते हैं।
हैंक पिम को ये देख के काफ़ी हैरानी होती है। फिर अचानक हम लोग देखते हैं वो निक फ्यूरी ने लोकी था। उसके बाद यहाँ पे लोग ये देखते हैं कि निक फ्यूरी और लोकी मिलके उसे पकड़ लेते हैं और लोकी निक फ्यूरी से कहता है कि मैं कुछ दिन और मिडगार्ड पर रहना चाहता हूँ। फिर हम लोग लोकी को देखते हैं यूनाइटेड नेशन में, जो अपनी वही पुरानी स्पीच दे रहा है कि इंसान तो बने ही है राज करने के लिए। उन सब के बाद दोस्तों हम लोग निक फ्यूरी को देखते हैं जो सब एवेंजर्स के पास थे, जो कि ख़त्म हो चुके थे और यहाँ पे कह रहे थे कि ये लोग रेस्ट कर सकते हैं लेकिन हम लोग नहीं। यहाँ पे फिर हम लोग देखते हैं निक फ्यूरी को आइस को साफ करते हुए और कैप्टन अमेरिका की शील्ड दिखाई देती है और यहाँ पे निक फ्यूरी बोलते हैं वेलकम बैक कैप्टन। लेकिन दोस्तों फिर अचानक हम लोग उनके पीछे कैप्टन marvel को भी देखते हैं और यहाँ पे तो यहीं पे ख़त्म हो जाता है। लेकिन दोस्तों आज के शो काफ़ी औसम था क्योंकि इसमें ऐसी चीज़ दिखाई गई जो एकदम सोच के परे थी। यहाँ पे जो विलन्स थे वो कुछ समय के लिए सुपर हीरो बन गए थे और जो सुपर हीरो थे जो करंट marvel सिनेमैटिक यूनिवर्स में जैसे हैंक पिम वो विलन बन गए तो सबको ख़त्म कर रहे थे। दोस्तों यहाँ पे कुछ लोग के माइंड में ये कन्फ्यूजन आई होगी कि यहाँ पे एपिसोड वन में जो कैप्टन कार्टर का एपिसोड था वहाँ पर जब कैप्टन कार्टर फ्यूचर में टेलीपोर्ट हो जाती है तो उनकी मुलाकात होती है निक फ्यूरी और hawkeye से। क्या ये एग्जैक्टली वही यूनिवर्स है? तो नहीं दोस्तों, ये ऐसा नहीं, क्योंकि अगर ऐसा होता तो वहाँ पे एंड मोमेंट पे निक फ्यूरी के पास कैप्टन अमेरिका की शील्ड नहीं होती। और अगर ये सब है तो एवेंजर्स इनिशिएटिव में कैप्टन कार्टर को भी रहना चाहिए था और उनका भी इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए था एपिसोड थ्री में। ये जो इंसिडेंट चल रहे होंगे ये किसी और टाइमलाइन के होंगे। अब आगे जाके ये देखना है कि कैप्टन कार्टर का इन्वॉल्वमेंट बाकी टाइमलाइंस में कैसे होता है। दोस्तों ये थी एक अमेजिंग अपडेट जो कि रिलेटेड थी what if के एपिसोड थ्री से। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वैसे आपकी क्या व्यूज़ इस पर्टिकुलर टॉपिक पे अपने व्यूज़ ज़रूर कमेंट कीजिए। दोस्तों अगर आप ऐसे सुपर हीरो कंटेंट एंजॉय करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी सुपर हीरो फैमिली का हिस्सा बन जाएगा।